बोले दल की बोलियां जाइके की जुबा है शमा गोले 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 दुल गोले शुबा गोई डिशी I love you कहे I love you, I love you गोई मिस्यू का सिकिनल बने रोज शमा की हो मैं पिर रॉना पने पिछे बिर गोले गोलियां जाइके की सुबा है शमा अभी मम्मी कहें दुला गोले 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 शुबा है शमा गोले शमा की हो मैं पिर रॉना को ने पिछे बिर बोले गोले शुबा है शमा करदार चौन सब्सक्राफ। साइकी की सबा है शमा ट्वाइस हेल्थ फॉर्मूला के साथ शमा कुकिंग ऑईल एंड शमा बनास्पती बोले दिल की बोल अजय कर दोमा के साथ अन हाथ तथ टार são जाहो बोले ठीन टीन के नही घाख में शमा राकिमझी नही हे शमा हुआ दूरी में हैं फिर्फ चादर इस नदी दोरी दी दूरी फेला हुआ माहाज की दात है चादर इस नदी दो बे भुबे दो जहां कौम जलग्वार माहाज की दात है नाजरीन हम बढ़ेंगे जिन बचों ने अब तक नात पढ़िये साथ-साथ हम सिसाय जारी रखेंगे उनके लिए कुछ इनामात हैं डिस्ट्रिक फुटबाल एससेशन के जानिब से तो मैं बदारिश करूंगा अपनी आज की इस तक्रीब के महमान महमाने खास महमाने अजाज मिया जाविद कुलेशी सदर डिस्ट्रिक फुटबाल एससेशन और एडिटर इन चीफ अवामी दर्शन सी एओ एन नियूज इन से के नाते रसुल मक्बूल से रह सेलम पेश करने वाले तलप और तालबात में इनामात की तक्सीम करें आजियुक्ति एन नाजिरें पर इनमात की तरसीर के बाद और मैं ते रहे रशकरता है और यह इनामात तो यगीनन इसे रहर रह सतना है कि यह एक दुन्यावी रस्म में इन बच्चों का इन तालबा तालबात का असल इनाम तो वह ही है जो वो सादत जो इनके हिस्से में आई आँ हजूर नभी अक्रीम अलिए सुनुना की शाने मुबारक बयान करते हुए सनाखानों में, सनाखानों की फैरिस्ट में इस मुकद्दस रात में अपना नाम लिखवाना अल्ला पाक से दौा है कि अल्ला ताला हम सब का बैचना, आपका देखना, सुनुना अपनी जनाब में गुबूल करमाएं अस्ति रब्ड जल्ला मा फी कल्बी गार उन्मुम्म्मद स्लिब ला इलाह इलाइ इल्लाइ हस्बी रब्बी जल्लाह मा फी खल्बी वैर उल्लाह नूर मुहम्मद सल्लाह ला इलाह इल्लाह सिम्त नभी बू जहल गया आका से उसने ये कहा मेरी मुठी में है क्या सिम्त नभी बू जहल गया आका से उसने ये कहा मेरी मुठी में है क्या आका का फर्मान हुआ और फजल रहमान हुआ मुठी से पत्थर बूला ला इलाह इल्लाह अशाल्लाह नादीने मुठीम शबे कदर आज हम पर दामनगीर है साया पगन है अल्लाह से दौा है कि इसकी बरकतें इसकी रहमतें और इस रात की नेमतें उन में से हमें हमारा हिस्सा अपनी शान के मताबिक जरूर अता करें यकिनन हमारे आमाल हमारी कोशिशें इसकाबिल नहीं हैं लेकिन अल्लाह की जात से हम उमीद रखते हैं और इस रात के बारे में मजीद गुफटगू करेंगे इसके फ़दाइल के बारे में जानेंगे ताकि ज्यादर से ज्यादा शौक मेरे और आप के अंदर सारे नाजर सायदी की बड़ी शब्कत फर्माते हैं इमान रमजान की कई ट्रांस्मिशन में इससे पहले भी तश्रीफ ला चुके हैं बहुत ही सादा अंदाज गुफटगू की वज़ह से मारूफ हैं आसान गुफटगू से नाजरीन पर मौज़ू को वासे करते हैं अल्लमा साब एक नाम से क्यों जाना जाता है इसका कोई शायने मुज़ू है या इसका रोशनी जा भी नहमَदू हो नुसल्य आला रसूलेहिलकरीम अमा बाद फाउदु बिल् rhin श्यतानि रजिम इस्मिल्लहिर रह्मान रर्हीम स्लाटू वस्लामु आलीका या रसूललह वाईलीका वाश्छाबिका या स्य्यदी या हबीब ल्लह बहुत शुक्रिया जनाब रुहांदानिस सहब आपका और एनन न्यूज की पूरी टीम का के जिन्होंने आज का ये खुबसूरत मुकाबला नाथखानी सजाया और लेलत अलकदर की इन बाबरकत साथों में अल्लह की रहमतों का हकदार बनने का ये सबब मोहिया किया लैलत बाधब जिसको अर्दु में श्ब गदर कहा जाता है श्ब फारसी का लफौज है अधन है गद्र के इन यह जिसमें ईकाना नाजिल होती है उनकी तादाद रुए जमीन की कंक्रियों के बराबर होती है شب قدر کہا جاتا ہے شب فارسی کا لفظ ہے قدر کے معنی ہوتے ہیں دو تین معنی ہیں ایک معنی ہے قدر کا قدر و منزلت والی رات یعنی یہ قدر و منزلت والی رات ہے جس میں اللہ کے فرشتے زمین پر نازل ہوتے ہیں ان کی تعداد روح زمین کی کنکریوں کے برابر ہوتی ہے تو فرشتوں کی تعداد اس قدر ہوتی ہے جن سے زمین تنگ پڑ جاتی ہے قدر کا ایک معنی تنگی کے ہیں یعنی اس قدر فرشتے اس رات میں نازل ہوتے ہیں کہ زمین ان کے لیے تنگ پڑ جاتی ہے اس وجہ سے اس کو شب قدر کہا جاتا ہے دوسرا قدر کے معنی قدر و منزلت کے بھی ہیں یعنی اس رات میں جو عبادت کرنے والے عابدین ہوتے ہیں اللہ کے ہاں ان کی عبادت کی قدر کی جاتی ہے اس وجہ سے اس کو شب قدر کہا جاتا ہے اس کا خاص اعزاز اور انام یہ ہے قرآن کریم میں اس کے حوالے سے پوری ایک سورہ مبارکہ نازل ہوئی ہے اور اس میں تین مرتبہ یہ لفظ استعمال ہوا ہے اور خصوصی اہمیت اس کی یہ ہے فرمایا لیلت القدر خیر من الف شہر کہ یہ ہزار مہینوں کی عبادت سے بھی زیادہ بہتر ہے اس کی خصوصی اہمیت یہ ہے کہ اس میں رب العالمین قرآن کو نازل فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ ہم نے قرآن کریم کو اس ماہ مبارک میں نازل کیا یعنی قرآن کریم دو مرتبہ نازل ہوا پہلی مرتبہ لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر وہ دفعاتاً یک بارگی ایک دم نازل ہوا اس کے لیے قرآن کریم نے اَنزَلْنَا کا لفظ استعمال کیا ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ تو ایک دم ہی لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر آیا اور پھر آسمان دنیا سے لوح محفوظ وہ مقام ہے جو اللہ تعالیٰ کے عرش کے پاس جی اللہ تعالیٰ کے عرش کے پاس ہے لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر آیا اور پھر آسمان دنیا سے جیسے جیسے ضرورت پڑتی گئی کبھی ایک صورت کبھی دو صورتیں کبھی ایک آیت کبھی دس آیتیں رفتہ رفتہ حسب موقع حسب ضرورت مختلف آیات نازل ہوتی رہی اور اس کا عرصہ نزول تئیس برس ہے یعنی تئیس برس کے عرصے میں ہستہ ہستہ قرآن نازل ہوتا گیا اس کو قرآن کریم نے انزال کہا ہے نزلنا اور انزلنا ایک نزول اور ہے اور انزال اور ہے تو یہ رفتہ رفتہ نازل ہونے کو انزال کہا جاتا ہے نزلنا کا جو لفظ ہے وہ ایک دم نازل کر دینے کے ہیں صحیح جزاک اللہ خیر یہ فرمائیے گا محمد صاحب اس رات کو ایک تو آپ نے فرمایا کہ قرآن مجید نازل ہوا یعنی قرآن اور رمضان کا تعلق جیسے ہے ایسے قرآن اور لیلت القدر کا بھی خاص تعلق ہے تو میں اسی سسلے میں مزید تھوڑا سا میں چاہوں گا روشنی دالیں کہ جتنے ناظرین اس وقت آپ کو سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں دنیا جہان سے آپ ان کے لیے فرمائیے گا بلکہ جتنے ہم بھی یہاں موجود ہیں ہم سب کے لیے بھی کہ ہم اس رات کو قیمتی کیسے بنا سکتے ہیں دیکھیں یہ انتہائی قیمتی رات ہے جس کی ایک رات کی عبادت ایک ہزار مہینے کی عبادت سے افضل قرار دی گئی ہے اور ایک ہزار مہینے کے تیراسی سال چار مہینے بنتے ہیں اور پھر اس کو اگر منٹوں اور سکنڈوں پر تقسیم کیا جائے تو ایک ایک منٹ جو ہے وہ کئی کئی مہینوں کی عبادت سے افضل قرار پاتا ہے تو آسان سا طریقہ شب قدر کی فضائل کو حاصل کرنے کا یہ ہے کہ آدمی نماز عشاء اور فجر کو باجمات ادا کرے تو حدیث مبارکہ کے مطابق جو شخص عشاء اور فجر کی نماز کو باجمات ادا کرتا ہے اسے پوری رات کی عبادت کا سواب ملتا ہے اور دوسرا چند ایک چھوٹے چھوٹے کام ہاں جی چھوٹے چھوٹے کام اور بھی کر لیا جائیں مثال کے طور پر ظہر ہے کوئی دو رکعت نماز نفل ہر تاک رات میں ادا کر لیں تو گویا اس رات میں جو دو رکعت ہے اس کو ایک ہزار سے ملٹی پلائی کریں گے تو عجرہ سواب اتنا بڑھ جائے گا جس نے ایک رات اس رات میں ایک روپیہ بھی اللہ کی راستے میں صدقہ و خیرات کیا تو گویا اسے ایک ہزار مہینے تک صدقہ و خیرات کرنے کا سواب ملتا رہے گا تو غریب اور آباہ کو کھانا کھلا دیجئے کسی غریب کو کپڑے دے دیجئے یا کوئی بھی نیکی کا کام جو ہے اس رات میں انجام دیں تو وہ ایک ہزار سے جو ہے وہ ملٹیپل ہو جائے گا اور اللہ تبارک و تعالی کئی گناہجر و سواب عطا فرمائے گا تین مرتبہ آپ صورت اخلاص پڑھ لیجئے تو حدیث مبارک کے مطابق پورے قرآن کریم کے ختم کرنے کا سواب ملے گا حضرت مولی علی کررم اللہ و جھل کریم سے مروی ایک ہے آپ نے فرمایا کہ جو شخص شب قدر میں یعنی ہر تاکرات میں سات مرتبہ ہے صورت قدر پڑھ لیتا ہے انہا انظرناہو فی لیلت القدر تو اسے شب قدر کے برابر سواب مل جاتا ہے سبحان اللہ جزاک اللہ تاریخ صاحب ناظرین محرم آپ نے سنا علامہ خاجہ عاشق حسین سیدی صاحب نے بڑی وضاحت سے روشتی دالی اس عمر پر کہ وہ کون کون سے کام ہو سکتے ہیں چھوڑ چھوڑی عبادات ہو سکتی ہیں جو مختصر ترین ہو سکتی ہیں آسانی سے کی جا سکتی ہیں لیکن ان کا عجر و ثواب بے حساب اللہ رب العزت عطا فرماتے ہیں ہم ساتھ ساتھ مقابلہ ناظر خانی کو بھی آگے بڑھاتے ہیں ہمارے اس مقابلے کے اگلے سنا خان حافظ محمد وقاس قاندی جی حافظ صاحب قسم خدا دی میرا ایمان کہ ہر زمانہ حضور دا ہے قسم خدا دی میرا ایمان کہ ہر زمانہ حضور دا ہے میں جن ویدہ میں نوتے لگ دے کہ اے دیوانا حضور دا ہے حضور دا ہے ایمان اپنے دی ایس تو وڈی دلیل دیوانا تکیم دیوانا نظر دا کعبہ نبی دا روزہ نظر دا کعبہ نبی دا روزہ اے دل دیوانا حضور دا ہے حضور دا ہے قسم خدا دی واللہ میرا ایمان واللہ کے ہر زمانہ حضور دا ہے ناظرین حافظ محمد وقاس قادری ناکہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے تھے اس مقابلے کے اگلے چنافہ ہیں محمد فاہد نجم جب بھی دربارے خیر البشر جائیں گے لے کے ٹوٹا ہوا دل جی گر جائیں گے جو بھی راہِ نبی پر ہوا گامزن جو بھی راہِ نبی پر ہوا گامزن لاکھ بگڑے ہو ایک دن سور جائیں گے جو بھی راہِ نبی پر ہوا گامزن لاکھ بگڑے ہو ایک دن سور جائیں گے جب بھی دربارے خیر البشر جائیں گے لے کے ٹوٹا ہوا دل جی گر جائیں گے شرم سے اٹھ سکیں گی نگاہِ کاغا شرم سے اٹھ سکیں گی نگاہِ کاغا ہم نادامت کے عشقوں سے تر جائیں گے شرم سے اٹھ سکیں گی نگاہِ کاغا ہم نادامت کے عشقوں سے تر جائیں گے جب بھی دربارے خیر البشر جائیں گے لے کے ٹوٹا ہوا دل جی گر جائیں گے شرم سے اٹھ سکیں گے شرم سے اٹھ سکیں گے بہت سکیں گے ناظرین محترم مقابلہ نادخانی قیاسس پر جاری رہے گا ہم ایک وقت پھر بڑھتے ہیں علامہ خاجہ عاشق صحیح جی جانب اور ان سے جانے گے شب قدر کے حوالے سے چھوڑی سی یہ وضاحت فرمائیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کے اعلان کو اس تاریخ کو جو پوشیدہ رکھا ہے اس میں کیا حکمت کار فرما ہے اللہ مطلب روستی داری ہے جی دیکھئے اللہ تعالی کا نظام قدرت ہے کہ رب تبارک و تعالی نے جو اپنے بندے ہیں ان میں اپنے اولیاء کو اپنے خاص بندوں کو ان میں پوشیدہ رکھا چھپایا ہوا ہے اس لیے تاکہ بندے ہر ایک کی قدر کریں ہر ایک کی عزت و تقریم کریں نجانے میں سے کون اللہ کا ولی ہو کون رب کا پسندیدہ بندہ ہو تاکہ ہر ایک کی قدر کی جائے اللہ تعالی کے جو اسم آزم ہے ان کو اپنے سارے صفاتی ناموں میں رب تعالی نے پوشیدہ رکھا تاکہ بندے ہر ایک نام سے فیضیاب ہوتے رہیں اسی طرح جمعہ کے دن حدیث مبارکہ میں ہے ایک ساتھ جو ہے وہ قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے اس گھڑی کو اللہ نے پوشیدہ رکھا تاکہ بندے پورا دن ہی اس گھڑی کے جستجو کے لیے تلاش کرتے رہیں تو ایسے ہی رب العالمین کا اس کو بڑھایا جا سکتے ہیں کئی چیزیں بیان کی جا سکتے ہیں اس کے نظام یا قدرت پر غور کریں تو یہ بات بھی روز روشن کی طرح واضح ہو جاتی ہے کہ راتیں ساری ہی اللہ تعالی نے بنای ہیں ہر دن اسی کا ہے ساری راتیں ہیں تو لیلت القدر کو آخری عشرے کی تاکہ راتوں میں پوشیدہ رکھنے میں ایک حکمت یہ بھی تھی تاکہ میرے بندے ہر رات کو شب قدر سمجھیں اور اس کو پانے کے لیے جستجو کریں اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوں اپنے گناہوں کے لیے توبہ استغفار کر کے رب کے جو توبہ کرنے والے استغفار کرنے والے بندوں میں شامل ہوں اور ساتھ ایک جو اہم پوائنٹ ہے وہ یہ بھی ہے کہ اس کے حوالے سے جو حکمت ہے شب قدر کو پوشیدہ رکھنے کی علماء نے وضاحت فرمائی ہے کہ جو شخص اس ایک رات میں عبادت کرتا ہے اس کو تو ایک ہزار مہینے کی عبادت کا سواب ملتا ہے تو جو شخص جانتے ہوئے کہ یہ شب قدر ہے اس علم ہونے کے باوجود بھی اگر اس سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو اس کا وبال بھی ایک ہزار مہینے کے برابر ہوگا یعنی جہاں نیکیوں کا سلسلہ بڑھ جاتا ہے اگر متعین کر دی جاتی کہ فلان رات کو ہی شب قدر ہے تو اس میں بتقاضہ بشریت جس سے گناہ سرزد ہو جاتا تو اس کے نام عمال میں پھر ایک ہزار مہینے سے زیادہ کا وبال اکھا جاتا ہے جی بلکل اس میں اللہ تعالی نے یہ جو ہے وہ پوشیدہ رکھا اس میں بھی رحمت ہے اور ایک روایت میں ہے اکلی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتا دی گئی کہ فلان رات کو شب قدر ہے اور جب آپ بتلانے کے لیے صحابہ کے درمیان تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ دو آدمی آپس میں جھگڑ رہے تھے لڑائی جھگڑا کر رہے تھے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تمہارے پاس اس لیے آیا تھا کہ تمہیں بتاؤں کہ شب قدر کون سی رات ہے مگر تمہارے جھگڑے کی وجہ سے اب اس کا تعین اٹھا لیا گیا ہے لہٰذا اب اسے رمضان المبارک کے آخری عشرے کی تاکراتوں میں تلاش کرو اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ مسلمانوں کا بہمی جو جھگڑا ہے نا اختلاف ہے جو نا اتفاقی ہے یہ ایسی نہوست ہے جس کی وجہ سے اللہ کی رحمتیں اٹھ جاتی ہیں اور اللہ تعالی اپنی انعیات کو ان لوگوں سے چھین لیتا ہے اللہ باق ہم سب کو اس سے محفوظ رکھیں ہم نے سنہ خانی کی طریق بڑھنا ہے لیکن کھوڑا سا آپ نے بھی میں ان راتوں میں میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا آپ اس عمر کی بھی وضاحت کریں کہ استخفار کے فضائل جو ہیں وہ جو قرآن حدیث میں بیان ہوئے ہیں اور استخفار کے نتیجے میں اللہ سبحانہ و تعالی اپنے بندے پر جو انعامات فرماتا ہے تھوڑا سا ان کا بھی تذکرہ ہو جائے ہیں جی بالکل یہ جو شب قدر کی بابرکت رات ہے میں نے پہلے بھی عرض کیا اس کی ایک ایک گھڑی ایک ایک لمحہ ایک ایک سیکنڈ جو ہے وہ قیمتی ہے یہ جو ایک رات کی عبادت تیراسی سال چار مہینے کی عبادت سے افضل اور اگر اس کو تقسیم کیا جائے تو اس کا ایک گھنٹہ جو ہے وہ نو سال کی عبادت سے افضل ہے اور پھر اس کا ایک منٹ پچپن دن کی عبادت سے افضل ہے اور اسی طرح جو ایک سیکنڈ ہے اس رات کا وہ بائیس گھنٹوں کی عبادت سے افضل ہے इसलिए एक एक लम्हे को कीमती बनाने के लिए तौबा इस्तगफार की जाए कलमा तयिबा का विर्द किया जाए इस्तगफार करने के आज जो जिन मसाइल से हम गुजर रहे हैं पूरी उम्मत परेशानी के आलम में मुबतला है और करोना वारिस ने पूरी दुनिया को अपने पंजों में जकर के रखा हुआ है ऐसे महोल में इस्तगफार करने की पूरी कौम को अशद जरूरत है बलके मैं कहूँगा एक आम मुसल्मानों को घर से लेकर एवान वजीर आजम तक एवान सदर तक के लोगों को आज जिस कदर इस्तगफार करने की जरुवत है शायद इस से पहले कभी न होगी नबी करीम अलिए सलाथ उसलाम ने रिशाद फरमाया कि जो शख्स अल्लह से इस्तगफार करता है रब आलमीन उसके गुना बख्ष देता है चार इनामात मिलते हैं इस्तगफार करने पर फरमाया रब से अपने गुनाहों की माफी मांगो तौबा करो इस्तगफिरु रबकुम इन्नहु काना गफारा बेशक वो बख्षने वाला है माफ फरमाने वाला है यह पहला इनाम है हां जी इस्तग्फिरू रड़कों रिल्से रिल्समा अजी कॉना गफारा यूर्सिल समा अलिकुं मुद्रारा वो आस्मानों से तुम पर बारिश नाजिल फर्माइगा या लिय। سالی ہو, बारिश ना हो रही हो, तो रब लालमीन असमान से बारिश नाजिल फरमाएगा, यूर्सली समालीकुम बिद्रारा वयुम्दिद्कुम बिअम्वालिम वबनीन वयजान लाकुम जनातिम वयजान लाकुम अनहारा, फरमाया कि अल्ला तुम्हें रिज्क में भी फरावा हो जाएगी, जनी दुन्यावी निमतों भी अल्ला ताला उनकी भी तुम्हारे उपर कस्रत फरमा देगा, और एक मज़र्ग तश्रीफ फरमा थे हज़ते इमाम हसन रदियल्ला अल्मन, यह हसन बसरी थे उनके पास एक सहब है, और उसने आके रिज्की तंगी की शिकायत की तो आपने उसे भी फरमाया के इस्तगफार किया करो, दूसरी आया उसने कहा, मैं बे आलाद हूँ जी, आपने फरमाय इस्तगफार किया करो, एक और श्क्स आया तो उसने कहा, जी तंक दस्की हो गई है, जानवर भूके पैसे अरसा हो गया है, गहत साली की वज़्श बने ہو رہی تو آپ نے فرمایا استغفار کیا کرو ایک اور شخص آیا تو اس نے بھی اسی طرح اپنا مسئلہ پیش کیا تو آپ نے سب کو استغفار کرنے کا حکم دیا جو موجود حاضرین تھے انہوں نے کہا حضور یہ کیا معاملہ ہے مختلف امراض مختلف مسائل لے کر آئے اور آپ نے سب کو استغفار ہی بتایا ہے فرمایا یہ میرا نہیں یہ قرآن کریم کا فیصلہ ہے اور جواب میں آپ نے قرآن کریم کی یہی آیت قریمہ پڑھی فرمایا کہ جو بندہ रब से मांगता है इस तगफार करने के बाद रब ताला उसे सब कुछ ही अता फर्मा देता है इस से किस तरह अपने बंदों पर इनामाद नाजिल फर्माता है नाजीन हमारे साथ रहिएगा हम प्रोग्राम के आखिर में अल्ला रब रब रिज्जत की जनाब में गिर्गड़ा कर दौा करेंगे अल्ला हम सब से हमारी दौाओं को कबूल फर्माए जरूरत यकीन इस अमर की है जैसे कि अल्लामा साथ ने फर्माया कि हम अपने गुनाहों पर तौभा करें और फिर अल्ला से उसकी मदद के तलबगार हों तो प्रोग्राम के आखिर तक हमारे साथ रहिएगा नाज़ीने मुख्तरम सनाखानी के सिस्टे को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं हुसने यूस्फ को देखकर वहां कटी थी कई उंग्रिया खुद चांद कट गया यहां उंग्री को देखकर सनाखानी के लिए तश्रीफ लाए हैं इस वक्त हाफिज मुहम्म्मद अदीन जी हाफिज आगास कीजिएगा आपके पास तीन मिनट हैं दो से तीन अशार पड़ेंगे आप नादे रसुल मकबूल से आगास कीजिए किसी शेयर को रिपीट ना कीजिएगा इसके लागे ने का लजपाल नभी मेरे दर्दां दीदा देना लजपाल नभी मेरे दर्दां दीदा देना जद वक्ते नजा आए दामन दी हवा देना मैं नात तेरी पढ़ना मैं जिकर तेरा करना मैं नात तेरी पढ़ना मैं जिकर तेरा करना ऐसे जिकर दी बरकत नाल मेरी कबर वसा देना ऐसे जिकर दी बरकत नाल मेरी कबर वसा देना मेरा पर होता आलमे शौक मेरा पर होता काश काश में गुंबजी खिद्रा का तबूतर होता नाजरीने मुस्तरम साराखाने के लिए तश्रीक लाए हैं हाफिज मुहम्मद शाहिद अमीड जी शाहिद आवास कीजेगा दो से तीन मिनट तीन मिनट है आपके पास दो से तीन अशार पढ़ें जाओ ऐसा तुझे खानिक ने तरहादार बनाया शुष्प को तेरा तालि बे ती दार बनाया को ने न बनाये के सरकार की खाते है को ने न बनाये के सरकार की खाते है को ने ने निकी खाते है को ने तुमे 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 सरकार की खाते है को ने न बनाये के सरकार की खाते है को ने न बनाये के सरकार की खाते है को ने न बनाये के सरकार की खाते है गुबारे रह को बख्षा करोगे वाजिये सीना निगाहे इश्कों मस्ती में वही अवल वही आफिर निगाहे इश्कों मस्ती में वही अवल वही आफिर वही कुराँ वही कुरकाँ वही यादी वही ताहा मुकाबल नात्पानी की अगली सनाता है हम्मारा जरूर मरहभाज चलेंगे शुर्द अबरार के पास इंशा अल्लाह पहुंच जाएंगे सरकार के पास पेश करने के लिए कुछ नहीं बदकार के पास पेश करने के लिए कुछ नहीं बदकार के पास देरों सियाह गुनाकार सियाह कार के पास इंशा अल्लाह पहुंच जाएंगे सरकार के पास सर भी हम आख भी नंशर्म से पानी पानी या रसूल आख सर भी हम आख भी नंशर्म से पानी पानी क्या करे नजर नहीं कुछ भी गुनागार के पास इंशा अल्लाह पहुंच जाएंगे सरकार के पास अल्लाह वाभलाद नाजर्खानी की आखी से अल्लाह प्रेंगे साथ नाजर्म मुकाबला नाज़ खानी के लिए इस वक एक सनाखा वागी है हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में मिया नवीद गुरेशी आप नाइच चदर हैं डिस्टिक फुटबाल एसोशीशन मुलतान के ये प्रोग्राम ये नाथ खानी का मुकाबला डिस्टिक फुटबाल एसोशीशन के तावन से भी पेश के जा रहा है आईए एक्तामि मराहिल में मिया नवीद गुरेशी के जानी चलते हैं और उन से जानते हैं कि इस मुकद्द्स और बाबरकत मैफिल में जहां हुदूर नवीय करें अपने अपने मुफ्रिद अन्लाज में मुफद बरे अन्लाज में कर रहे थे इस मेफिल में उनकी मौजूद्धी उन पर क्या फिलिंग्स हैं इसके सिस्ले में क्या ज़बात हैं और इसका इहतमाम करने के लिए उनके लिए क्या मौटिवेशन थी क्या चीज़ तहरी का सबब थी कि उन्होंने इस खुबसूरत मेफिल के इनकाद के लिए अपने इदा इतमाम किया और खुसूसर हमारी डिएफए टीम की जानीब से मिया जवेद कुरिशी सहाफ का बहुत मशकूर हूँ बहुत जबर्दस ये मुकाबला जारी है और बहुत जबर्दस हुआ है और ऐसे मुकाबले होने चाहिए ऐसे बच्चों को मौका देना चाहिए क्योंकि बच् collective को हम मौका देंगे तो हमारा ट्लेंट आगे आएगा हमारे पाकिसतान की यंग जनेशन का फ़र्द सिर्फ चाहता हूं कि आदेने होगे के नस्रोफ टलेंट सामने आएगा बलकि यह चीजज़ नौजवान नसल के अंदर अपने दीन की महबत को बढ़ाने का सथब प्रग्रामों में आने का और खुसुसान बहुत तेजी से तरक्किये करता हुआ अन अन चैनल हम हैं के बहुत मशकूर हैं और हम दूआ को एक क्यूज़ है कि नेक्स साल भी जो है यह प्रोग्राम जारी रहे। इन्शाला इन्शाला अल्ला ताला ने चाहा जिन्दगी बखेर जो है ये सिसला इसी आब उताब के साथ जिस से मजीद बेहतर अंदाज में जारी जारी रहेगा आपका बहुत मुश्कूर हूँ एन्न की पूली टीम की जानिब से आपका आपके इदारे का शुक्री आदा करता हूँ नाजीरे मुथरम खाजा आशिक हुसें सेईदी हमारे साथ मौजूद है शब कदर की मुकद्स रात हम पर साया फगन है जैसे के खाज़ा साथ ने फर्माया कि आखरी आशिक की ताक रातों में तलाश करो आखरी आशिक की ताक रातों में 21, 23 और 25 हम से रुखसत हो चुकी अब ये एक रात 27 वी और इसके बाद 29 की रात हमारे पास बाकी है और खाजा आशिक सेडी ने बड़ी तफसील से इस अमर पर रौशने डाली कि हम इन लमहात को इन रातों को जो ने सिर्फ शब कदर के मुकद्स लमहात हैं बलके इस माहे मुकद्स के भी गुजरते आखरी लमहात हैं हम किस तरह से इने कीमती बना सकते हैं आईए गुफ्तगु को क्रोस करते हुए मैं उनसे शब कदर की दौाओं के हवाले से भी बात करूँगा लेकिन उससे पहले हम उनसे ये जानेंगे कि शब कदर की क्या आलामात तारीख में या अहजूर नभी अक्रीम अलिए सलाथ के जानिब से अहादीस में या असलाथ की रिवायात में वारिद हुई हैं खाजासब जरा इस पर थोड़ी सी वज़ाद परमा दे जी उससे पहले जी बिल्कु निशानिया भी मौजूद है उससे पहले जो है वो आज की रात के हवाले से जो अलमाने ज्यादा तर अकवाल दिये हैं कि वो सताइस्वी की तरफ ही राजे हुए है अगर्चे ताक रातों में कोई भी मुम्किना तोर पर शब्यकदर हो सकती है मगर सताइस्वी का कौल ज्यादा तर मुफसरीन और जमहूर अलमाने अख्तियार किया है और उसकी दलील के तरफ पर उन्होंने कहाए कि देखें ओराने करीम में जो सुुरत अ कडर है लाईलतौ्बर में नौ हुरूफ है और सुुरत कडर में ये लवस तीन मरतबा से इसमाल हुआ है तीन मरतबा आया है तो नौ को तीन से अगर जर्ब दें تو حاصل جو کلام ہے جو نتیجہ ہوتا ہے وہ ستائیس کا حاصل ہوتا ہے اس سے اشارہ ملتا ہے کہ لیلت القدر ستائیسویں رات ہی ہے اور دوسرا اس پوری سورہ مبارکہ میں تیس کلمات ہیں اور جو ستائیسویں کلمہ ہے وہ ہے ہیہ جو ایک زمیر ہے اور وہ مرجع ہے لیلت القدر کی طرف اس کا اشارہ لیلت القدر کی طرف ہے اس سے بھی پتا چلتا ہے کہ وہ ستائیسویں رات ہی ہے तो लहाजा इस रात को गनीमत समझना चाहिए और मैं कहा करता हूं देखिए एक चौकीदार भी तो होता है जो चंद टक्कों की खातिर सारी रात जागता है तो क्यों ना अपने खाले को माले को राजी करने के लिए एक रात अगर हम जाग जाएं और हमारा रब उस से राजी हो जाए तो इस से बड़ी और क्या बड़ी बात हो सकती है अज़रत बाबा बुले शाह रहमत ल्लाह थाला ले का मशूर जमाना एक शहर है फरमाते हैं राती जागें शेख सडावें ते राती जागन कुटे तेहंतू उत्ते दर मालिक दा छड़ दे नहीं भावें पवन सौस जुटे तेहंतू उत्ते सुक्की बुक्की रोटी खावें दर मालिक दे सुटे तेहंतू उत्ते बुले शा उठ यार मनाले नई ताल बाजी लेगे कुटे तेंत उते तो इसलिए आजरात जाग कर बेदार होकर अल्लह के हुजूर सजदा रेखज होकर तौबा इस्तवफार करके अपनी गुनाहों की माफी मागने की कोशिश करनी चाहिए जहां तक अलामात का तालुग है, अलमा ने लिखा है कि ये रात जो है वो नहायत साफ और शफाफ होती है यानि इस रात में बज़र्गों ने ये भी कहा है कि कुटे तक भूंकने की आवाजें नहीं आती है यानि ना और मुतदिल रात होती है नह बहुत ज़्यादा सर्दी होती है नह बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और इसके बाद जो अगले दिन का सूरच तलू होता है वो arrested जो बगईर शुआओं के तलू होता है और ये अमन और सिलामती वाली रात है यानि जंग अ जडल की और भी इस किस्म की खोफुदा करने वाली चीजे इस रात में नहीं होती इना आंधी है तूफान है बादल बिखली गरजने ये चीजें भी नहीं होती तो यानि साफ शफाफ और मुतदिल रात होती है इतमिनान اور سکون والی ہوتی ہے کیونکہ اللہ تعالی نے جو اس کو فرمایا ہے ہی حتی مطلع الفجر سلامن ہی حتی مطلع الفجر یہ ساری رات سلامتی والی ہے قرآن حکیم میں سلامتی کے حروف آگئے ہاں جی سلامتی والی ہے تو بالکل یہ سلامتی والی رات ہے تو یہ کئی نشانیاں جو ہے نازین محترم مقابلہ سنا خانی کا اختتام ہے آخری سنا خان ہمارے درمیان موجود ہیں ہم ان سے گزارش کریں گے ناتِ رسولِ مقبول صلی اللہ علیہ وسلم पेश करें आखरी सनाखा जोहा फिदा जोहा आप दो से तीन अशार पढ़ेंगी ज्यादे से तीन मिनट हैं आपके पास किसी शेर को रपीट नहीं करेंगी आप और वक्त का ख्यार लगते हुए बिसमिल्ला करें आगास किजी में अदना ना आली मुरादों सिदामन नहीं कोई खाली कतारे लगाएं खड़े हैं सवाली मैं पहले पहले जब मदीना गई थी तो थी दे की हालत तरब जाने वाली वो दर बार सच मुच मेरे सामने था अभी तक तसावर था जिसका ख्याली में ने एक हाथ से दिल संभाले हुए थी तो थी दूसरे हाथ तरोजे की जानी दूा के लिए हाथ उठते तो कैसे न ये हाथ खाली ना वो हाथ खाली जो पूछा है तुम ने के मैं नजर करने को क्या ले गई थी तो तफसील सुन लो थानातों का इक हार अश्कों के मोती दुरूदों का गजरा सलामों की डाली खुला है सभी के लिए बाब रह्मत वहां कोई रुद्बे में अदिना ना आली जज़ा का लाज़ा जरूदों की सना खानी के साथ ही मकाबले नात खानी अपने इखताम को पहुचता है नाजरीने मुहतरम हम गफ्तगू कर रहे थे लेलत अलकद्र के मौदों पर अलामा खाजा आशिक हुसें साइदी से गफ्तगू क्लोस करते हुए हम उनसे जानेंगे कि अल्ला के रसूल अल्याई वस्लम ने इस आखरी अश्रे की आखरी अश्रा जो जहन्नम से आज़ादी का अश्रा है इस अश्रे की दौा मुस्लमानों को क्या तालिम फरमाई और फिर इस अश्रे की ताक रातों में लेलत अलकद्र की तलाश का जो रुकम दर बार रिसालत से मुस्लमानों के लिए जारी हुआ तो आप नबी अकरीम अलिए सलातु वस्तलाम ने लेलातुल कदर के लिए मुसल्मानों को किस तरह से दौा तालीम फर्माई हम उनसे जानेंगे लेकिन उससे पहले मैं एक मरत फिर खोशामदित कहता हूँ सजर डिस्टिक फुटबाल एसोसेशन मुलतान जनाब मिया जावेद कुरिशी साब को मिया साब आप से मैं ये जानना चाहूंगा कि आप थोड़ा सा अपनी फिलिंग्स अपने एससाद अपने जजबात बताईए इस मुकाबले नाथ खानी के हवाले से बिसमेञर रखցमारियम् qu बिसमेठी ने ने नूज की पूरी टीम को मुवारी बात दूँगा कीवद्य आज की रात बहुत ब़री रात है और आज की रात इननों के नात कान बच्चे आ Caribbean के आज की रात इनसे Science बी आई पर अच्छी बात है तो इन्शाला हमारी जो डिस्ट्रिक्ट वारेशन की टीम है में यहां पर मुझूद है तो पूरे झाल में टीम टेम एनकी मगारशाइंय आःविश चानल के और पूरी टीम इनकी मुवारिक बात की अगदार ऐसे है कि इस तरह के मुखाबले ये लोग मेरे ख्याल कई साल से करा रहे हैं और हम इनके साथ पहले मरत पहले साल शामिल हुए है तो इन्शालला हमारे साथ इनके साथ फुटबॉल एशेशन का और हमारी पूरी टीम का इन्शालला इनके साथ ञां रहेगा तो हम इनके साथ इनके साथ चलेंगे और मैं इनको इस तरह भी कहूँगा कि जो आज की राध उनके रखी है ये पोगराम रखा सब्मेकदरी रात है हमने अपने बड़ों से यही सुना कि आज की रात बहुत बड़ी रात होती है तो इसमें जो अल्द ताला से मांगा जाए वो पूरा होता है तो हमारे बड़े तो ऐसी कहते थे तो आलामा साथ बैठे खुए साथ ये बड़े अच्छे इंसान आलिम है तो बाकी ने बताएंगे आपको तो आपकी ये बताएंगे आपको तो मैं पुरी टीम को बारह बार दूँगा बहुत शूरा है तो हम इनके साथ इंके साथ निशान बूरा साथ रहें बहुत शूक्रिया मैंसाभ मैं अपनी जानिप से A&N News की पूरी टीम की जानिब से आपका आपके इदारे का शुक्री आदा करता हूँ नाज़ीने मुहतरम आईए हम खाजा आईशी खुसाइन साइदी साहब से जानेंगे कि अल्ला के रसूल से लिए इस अश्रे और इस रात के लिए क्या दौा तालीब फरमाई है जी खाजासाद जी हज़रते स्यदा आईशा सिद्धिका रदी आल्लाह ताला अनहा मुल्मूमनीन ने नबी करीम अलिह सलातु वस्लाम की खिद्मत में अर्ज़ की या रसुल आल्लाह सल्म अगर मुझे मालूम हो जाए कि ये रात शब बेकदर है तो मुझे कौन सी दौा पढ़ने चाहिए तो नबी करीम अलिह सलातु वस्लाम ने उनको जो दौा तालीम फरमाई हकीकत में मुखात तो वही थी दर असल पूरी उम्मति मुसलमा और क्यामत तक के आने वाले मुसलमानों को तालीम करना मक्सूद था अक अल्य सलातु वस्लाम ने फरमाया तो इन अल्फाज में दौा करना अल्लाहुमा इनका अफूवन तुहिबूल अफवा फाफू अन्नी या गफूर या अई आल्ला बेशक तू माफ फरमाने वाला है और माफी को पसंद फरमाता है पस मुझे भी माफ फरमा दे मुझे भी बखश दे अर्बी के अरगर अल्फाज आते हूं तो ज्यादा बेहतर है क्योंके बारगाह रिसालत से जो अल्फाज निकले है उनका अपना ही एक असर होता है लेकिन नहीं आते तो अर्दू में ही अपनी मादरी जबान में ही पंजाबी में सरह की में जो भी आपकी मादरी जबान है उसी में रब ताला से मांग सकते हैं और रब ताला की बारगाह में कोई कमी नहीं है अज़ति मुला अली कर्रम अल्ला वज्हुल करीम का मशूर कौल है फरमाते मन दक्कल बाबल करीम फतहु लहू कि जो किसी करीम का दर्वाजा खटकाता रहता है खटकाता रहता है आखिरकार एक ना एक दिन वो दर्वाजा खुल जाता है तो रब की बारगाह में अगर तौबा इस्तगफार करते रहेंगे आहो जारी करते रहेंगे तो परवर्दिगार आलम एक ना एक दिन जरूर बंदे की बख्षिश फर्मा देगा तो चाहिए के खुलू से दिल से मंगे और इस यकीन और अकीदे और एमान के साथ मंगे के मेरा परवर्दिगार मेरी आवाज को सुन भी रहा है और जरूर शर्फे कबूलियत भी अता फर्माएगा तो जब इस कबूलियत के यकीन के साथ दूआ मांगी जाए तो रब ताला फिर कभी भी रजद नहीं फर्माता वैसे ही हदीश में है कि दूआ के तीन फैदे हैं कि तीन फैदों से दूआ खाली कभी नहीं होती या तो जो बंदा चीज मांग रहा है लग टाला वो अता फर्मा देता है या फिर उससे बेहतर चीजद लगे लगे धाला उख्युदा शीर सुरफर यह होती है कि उसको वो चीजद बहुत बहुतर भी बहुतर बहुत बहुत कंता होeni जाए ही है काश मेरी दुनिया में कोई भी दूा कबोल ना होती और सारी यही आकरत के वास्ते जम्मा हो जूती और वैसे तूआ अद्द्धाय। तो गिड़ गिड़ा कर आहुजारी के साथ इस यकीन के साथ दौा मंगेंगे कि मेरा रब जो है वो सुन रहा है तो फिर परवदिगार जरूर करम फरमा देगा अलामा साथ मैं चाहूंगा आपने ये जो दौा फरमाई है शब कदर के लिए आप एक दफ़ा फिर इसको दौरा दें ताकि नाजलीन उसको सुन भी लें और ये स्क्रीन पर भी दौा चलेगी तर्जमे के साथ ही एक मरतबा फिर पढ़ता हूँ मौला बेशक तू माफ फरमाने वाला है और माफी को पसंद फरमाता है पस मुझे भी बख्ष दे जजाक लगा जजाक लगा आखरी अश्रे के लिए भी या पूरे अश्रे में इसी दौा का विद रखना है या कोई अलक से दौा का इस तमाम दी है अपने अपने अलफाज में मंगे जैसे फरमाया कि जहन्नम से अजादी का अश्रा है तो अल्छ अल्हम्मा अजिर्नी मिनन नार आखरी अश्रे के लिए ये भी दौा है कि या लगा मुझे दोजग से निजात अता फरमा अर फस्रूस सली ने जो ताकीद फरमाई तो फरमाये इस महिन में चार कीज़ों की कसरत करो एक तो ला इलह उल्ह ला पढ़ने की कसरत और इस्तगफार की कसरत और फरमाई दो चियजें जिन से तुम्हें बेन्याजी नहीं है एक तो आल्लह से ज़नन मंगना और ःज史 में जब कोई बंदा अल्ला से जन्नत का सवाल करता है तो जन्नत कहती है मौला तेरा फलाँ बंदा मांग रहा है रब ताला फर्माता है वो मांग रहा है तो मैंने उसे अता कर दी और जो जहन्नम से पनाह मांगता है तो जहन्नम भी रब से कहती है मुला तेरा फलाव बंदा मुझसे पना हमांग रहा है रब ताला फरिष्टों को गवा करके कहता है गवा हो जाओ मैंने इस बंदे को दोज़ा हराम कर दी है दोज़ा के आग इस पर जो हराम फरमा दी है जजा के लगा नाज़ीन मुख्तरम आपने सुना अल्मा खाज आईशी खुसें सेडी फरमा रहे हैं कि आखरी एच्छे की दूआ अल्ला के रसूल से लिए यू तालीम फरमाई आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं बातरजम दूआ हमारी स्क्रीन पर मौझूद है इसका इहत नाज़ीने मुख्तरम रिजल्ट मुकाबला सना खानी का तैयार हो रहा है आखरी मराहिल के जजज उसामा यूस्फ कादरी रिजल्ट तैयार कर रहे हैं हम उन से रिजल्ट मालूम करेंगे और साथ ही उन से गुजारिश करेंगे कि वो खुद भी नात-ए-रसूल मकबूल صلی اللہ علیہ وسلم सुना कर हमारे दिलों में आप नबी अक्रीम صلی اللہ علیہ وسلم की महבת को और ज्यादा बढ़ावा अटा करें उसके बाद हम सब मिलकर अल्ला की बारगाह में दौा करेंगे आज की इस मुकद्दस रात में इस्तमाई दौा है आप सब हमारे साथ शरीक हो जाएंगे जब तक उसामा यूसफ कादरी रिजल्ट को त्यार कर लें मैं शेर के अंदाज में हसन निसार के अलफाज में आईए आपको तखयूल में मदिना में मदिना की खाक पर और आँ हजूर नबी करीम सलिल्लाहो अलेहिवसिल्म के रौज़ा अक्दस पर ले जाता हूँ हसन निसार की एक बड़ी मारूफ नात है मुझे भी बहुत पसंद है यकीनन बहुत सारे लोगों को पसंद है बहुत सारे शौरा ने इसी जमीन में इसी बहर में मजीद भी कलाम लिखा है मैं हसन निसार की नातिया नजम आपकी खिश करता हूँ वो लिखते हैं तेरे होते जनम लिया होता कोई मुझसा न दूसरा होता सांस लेता तू और मैं जी उठता काश मक्का की मैं फिजा होता हिजरतों में पड़ाओ होता मैं हिजरतों में पड़ाओ होता मैं और तू कुछ देर को रुका होता तेरे हुजरे के आस पास कहीं मैं कोई कच्चा रास्ता होता बीच ताइफ बवक्ते संग जनी बीच ताइफ बवक्ते संग जनी तेरे लब पर सजी दौा होता किसी घजवे में जखमी होकर मैं तेरे कदमों में जाग गिरा होता काश उहद में शरीक हो सकता और बाकी नफिर बचा होता तेरी कमली का सूथ क्यों ना हुआ के तेरे शानों पे जूलता होता चोब होता मैं तेरी चोखट का या तेरे हाथ का असा होता तेरी पाकिजा जिन्दगी का मैं कोई गुमनाम वाक्या होता लफ़ होता मैं किसी आयत का जो तेरे होंट से अदा होता मैं कोई जंग जू अरब होता जो तेरे सामने छुका होता मैं भी होता तेरा गुलाम कोई लाख कहता नमे रहा होता सोचता हूँ तब जनम लिया होता सोचता हूँ तब जनम लिया होता जाने फिर क्या से क्या हुआ होता चांद होता तेरे जमाने का फिर तेरे हुक्म से बटा होता पानी होता उदास चश्मों का तेरे कदमों में बह गया होता पोदा होता मैं जलते सहरा में और तेरे हाथ से लगा होता तेरी सोहबत मुझे मिली होती मैं भी तब कितना खुशनुमा होता मुझ पर पढ़ती जो तेरी चश्मे करम आदमी क्या मैं मौजजा होता तुकडा होता मैं एक बादल का और तेरे साथ घूमता होता आसमा होता एहद नबी का तुझ को हैरत से देखता होता खाक होता मैं तेरी गलियों की और तेरे पाउं चूमता होता पेड होता खुजूर का मैं कोई जिसका फल तुने खा लिया होता बच्चा होता एक गरीब बेवा का सर तेरी गोद में छुपा होता रस्ता होता तेरे गुजरे का और तेरा रस्ता देखता होता बुथ ही होता मैं खाना काबा में जो तेरे हाद से फना होता मुझको खालिक बनाता गार हसन और मेरा नाम भी खिरा होता नाजरीने मुहतरम आईए चलते हैं आज के मकाबले सनाखानी के नतीजे के लिए अपने इस मकाबले के जज उसामा यूसफ कादरी की जानेब डी उसामा जी रोहान साब जो थार्ड पोजिशन असल की है वो हैं सोहा फिदा मुकाबले सनाखानी में तीसरे इनाम की हगदार करार पाई हैं सोहा फिदा जी और जो सेकिंड पोजिशन असल की हैं वो हैं बिसमा जावेद जी दूसरे दरजे पर बिसमा जावेद जए और जो अब्ल पोजिशन है वो है हाफिस शाहिद अमीन और मकाबले सनाखानी में वोल इनाम के हत्दार करा पाए हैं हाफिस शाहिद अमीन मैं इन तमाम तल्भा तल्भा delighted से एक दिखली फॉल फिर घुंगा अपने प्यारे रसूल ﷺ की सनाखानी के लिए दौा है आपकी इस महबत को, आपके इन अलफाजों को, आपकी सनाखानी को आपकी जानिब से, आपके वालदाइन की जानिब से और सारी उमतِ मुस्लिमा की जानिब से अपनी जनाब में कुबूल फरमाएं हम पर अपनी रहमतों का नुजूल फरमाएं, हम उसामा युस्फ कादरी से गुजारिश करेंगे नातِ रसूल मकबूल ﷺ पेश करें, उसके बाद हम सब मिलकर इस्तमाई दौा करेंगे जी उसामा करमा जबालाएं, बामा गया है करमा जबालाएं, बामा गया है जूबां पर मुहम्मद का नामा गया है जुबां पर मुहम्मद का नामा गया है करम जबाल आए और मज़ा जब है सरकार महशर में कहे दे मज़ा जब है सरकार महशर में कह दे कि वो देखो हमारा गुलामा गया है वो देखो हमारा गुलामा गया है करम जबाल आए जबाल आए नूर फैला हुआ आज की रात है चांप ली में हैं दो बे भुबे दो जहां कौन जल्वा नुमा आज की रात है झाल आज की रात है प्रेट हैं। नूर फैला हुआ आज की रात है चांजली में रह्दों बे भुबे दो जहां कौन जल्जवा नुमा आज की रात है जजाके लगए उसामा यूस्फ कादरी नातिर रसूल मकबूल चांजली में पेश करने के लिए अपने प्यारे हबीब चांजली में की सनाखानी हम सब से कबूल फरमाए नाज़ीन मुहतरम आईए इस वक्त हम सब आगास करते हैं अपने दिलों को अपने जबगीनों को अपने रब की बारगाव में जुका कर अपने जोलियों को इजज औ इनकसारी के साथ पहला कर खाज़ा आशी कुसैन सेडी साब से गुजारिश करेंगे कि वो इस्तमाई द्वा के लिए अल्ला की बारगाह में हाथ उठाएंगे हम सब उनके साथ हाथ उठाएंगे आल की बारगाह में बिसमिallहीर्रह्मानि एर्रहीम اللहम् मसुल्य अलांसिदिनाister on मुहम्मद नए आल सज्जिदिना व्मुलाना मुहम्मद नए डदमा फी इल्म लाही सलातं दाइमतं जवाम मुल्क इल्ला अल्लाहुम रबना आतिना फि अपि उन्या हसना वफि आखरति हसना तंवडिना आजाब अजाब नार रब्यु फिर ररर्यन वांते खैर अर्यर राह्मीर, बिज्दना मिनननार, अजिदना मिननननार, अर्ञाजीजु या गफार, या शाथ यालम्रादध इस्फि मर्दाना, या हल्लमुश्किलात हैं या'll मुश्किलाति या दाफिवाल बल्यात इद्फवानना बलाई दुनिया वल आखिरा परवदिगार आलम इस महफिले मिधधِ رसूल सल्यल्लाव सल्म में हम सब के हाजरी को अपनी बारगाह में कबूल मन्जूर फर्मा ए रबे कैनात इस महफिले पाक में हाजरी हम सब के लिए जरीय निजात बना हम सब की बख्शिश का सामान बना ए रबे कैनात इनन नियूज की इस कावश को अपनी बारगाह में कबूल और मन्जूर फर्मा हुजूर अकरम सल्ले लाह ताला लिए वसल्म की सनाखानी की महफिले इसी तरह सज़ती रहें और जिन जिन हजरात ने जनाब मिया जवेद कुरेशी सहब ने और डिस्टिक फुटबाल इसेशनन की पूरी टीम ने और दिगर जिन हाजरात ने तामुन किया है मौला करीम उनकी खिद्मात का बेहतरी अजर अता फर्मा और एनन नियूस की पूरी टीम को मजीद हिमत एस्तगामत अता फर्मा दिने मतीम की खिद्मत के लिए रसूल अल्लाव सल्म की नाथ के फिरों के लिए अपनी तवाम तर तवानाईयों को बजा लाने की तौफीख अता फर्मा जिन तौलाव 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 हालात पर अपना करम फर्मा और बिल खुसूस करोना वायरिस के मुखलक मरसे निजात अता फर्मा जो मुसल्मां इसमें मुब्तला हैं उन्हें सब कोई शिवा कामिला अता फर्मा और जो महफूज है उन्हें आइनदा भी महफूज और मामुल अबतला जो घरों में हैं, अस्पतालों में, सफरों हजर में, बच्चे हैं, जवान हैं, ऑुड़े हैं, बूड़े हैं, हाजिर हैं, गैब हैं, मौला सब कुछ इकानिल अता फर्मा। सब के दुखों को सुख में बदल दे सब की तकलीफों को रहत में बदल दे जितने तंग दस्थ हैं फराख रोजी अता फर्मा एमा उल्ला जो बे आुलाद हैं नेक सहले आुलाद अता फर्मा जिने आुलादी है वालदेन कताब फर्मान बना हमारे मुल्की हालाद पर करम फर्मा मुहमने अंद्रूनी बेरोनी दुश्चमनों की चास्थों से इस मुल्कों मحفोظ फर्मा मुसला फ़ाज की खानून नाफिश करने माले इदारों की हिफाजद फर्मा और हम सब को दीन और दुनिया की बहत्री आ भलाईया अता फर्मा कदम कदम पर हिपाज़त फर्मा बुरे वक्त और बुरी घड़ी से महफूस फर्मा जमीन अस्मानी आफात उ बल्यात से बचा जहरी बातनी दुश्मनों के शर्थ से महफूस फर्मा ए रब लालमीन हमें जब तक जिन्दा रखे अपने सिवा किसी का महता आजना फर्मा और जब हमारी मौत का वक्त आए तो एमान पर खात्मा फर्माना ए रब करीम रमजानलमबारक की ये बाबरकत साहतें ये मुकद्स घड़ियां हमें जिन्दगी में बार बार देखने की तौफीक अता फर्मा मौला हमने हुदूर से मुबारका सुनी है कि वो शख्स तबाहो बरबाद हो जाए जिसने रमजान को पाया और अपनी मखरत न करा सका मौला ये तेरा माहे मुबारक अनकरीम हम से जुदा हो रहा है मौला ये करीम इस माहे मुबारक की बरकतों से हमें फैजिया फर्मा और जो कुताहियां घल्टियां और इसकी बेद्मियां हो गई हो वो हमें माफ फर्मा देना और इस माहे मुबारक को हम से राजी रवाना फर्माना और बरोज इसकी शफास से बहरवर फर्माना या ल्ला इस चैनल को महबतों के फिरों के तौफिक अता फर्मा हम सब को अपसमे इतिफाक को इतिहाद अता फर्मा नफरतों अदाबतों को दूरतों को दूर फर्मा दे तमाम मुसल्मानों को बहम शीरो शकर फर्मा दे एरब कहनात हम सब पर करम फर्मा और हमारी दौाओं को महजब अपने फजल करम से शर्फ गबूलियत अता फर्मा तमाम हज़रात उनु से दिल से दौा फर्माएं अल्ला ताला हरमें शरीफें की रुन के बहार रखे रब लालमीन हरमें मक्का हरमें मदीना की खेर फर्माएं और हज उम्रा करने की मौला करीम हमें सादती और तौफीक अता फर्माएं मुसल्मानों के इन मराकिज को हमेशा अबाद उशाद रखे और इन शिफा के मराकिज को हमेशा मुसल्मानों के लिए खुला रखे मौला हमारे खात्म एमान पर हो हमारी जिन्दगी इसलाम पर हो मरते वक्त कलमा तज्जिवा नसीब हो रब कैनात जो दौाइं मांगी हैं महज़ अपने फजल करम से तुझे तेरी शाने रहीमी का वास्ता तुझे तेरी शाने करीमी का वास्ता और अपने इस मुकद्दस महमाने रमज़ान मुबारा का वास्ता हमारी दौाओं को महज़ अपने फजल करम से शर्फ कबूलियत अता फर्मा और जो नहीं मांग सके अपने हबीब करीम अलिस सलाम के तुझे से बिन मांगे अता फर्मा आमीन आमीन बहुर्मति स्जिदल मुर्सलीन वसल ल्लाह वाला हबीबिह मुहम्मद वाला आलिह वा अस्थाबिह अजमाइन बिरह्मतिक या अरहमर्राहमीन नूर मैं फिल्प चादर मनी नूर की नूर पहला हुआ आज की रात है चादिली में है दूबे भुबे दो जहाँ कौम जल जलवा दुमाँ आज की रात है बोले दल की बोलिया जाइक्य की जुपा है शमा